वेलकम बैक दोस्तों। ऑप्शन बाइंग के जो वर्कशॉप हमारा चल रहा है उसमें एपिसोड नंबर हम 11 तक पहुंच गए, तो अभी तक की जर्नी बहुत ही अच्छी है। देखो, आज मैं एक बहुत ही यूनिक टॉपिक कवर करने वाला हूं, जिसको मैं बोलता हूं कि अगर हम ऑप्शन बायर हैं सो ऑप्शन सेलर की तरह भी सोचना सीखना पड़ेगा हमको। ठीक है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, if you are a option buyer so you have to think as a option seller also. मतलब हम जब भी क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है, तब सामने वाली टीम को भी एनालाइज करना पड़ेगा, उसकी वीकनेस पे भी अपने को वार करना पड़ेगा। ये जो काफी सारे ऑप्शन बायर ये चीज को बहुत मिस आउट करते जाते हैं, इसको बोलते हैं माइंडसेट का गेम है ये सब चीज, राइट। सो हमें ये सोचना है कि कौन सी कौन सी ऐसी कंडीशन है या तो कौन सी कौन सी ऐसी सिचुएशन है जहां पे ऑप्शन सेलर डरता है, वो ट्रेड नहीं लेगा, या तो वो ट्रेड अपना कवर करने के लिए, एडजस्टमेंट कवर करने के लिए मार्केट में जंप करेगा और मार्केट भागेगा, राइट। वो सभी चीजों का हम फायदा कैसे उठाए। कई, कोई, कई बार अपने को चीजें अवॉइड करनी है, कोई बार वो चीजों का ध्यान रखना है, कोई बार वो चीजों का फायदा उठाना है, राइट। सो हम अगर ऑप्शन बायर हैं तो हमें थोड़े ऑप्शन सेलर का माइंडसेट भी समझना पड़ेगा, ठीक है। अब सबसे पहले कि ऑप्शन सेलर पैसा किस तरीके से बनाते हैं वो समझ लेते हैं। जब तक मार्केट कोई पर्टिकुलर रेंज में है, ये बहुत आइडियल सिनारियो होता है कि जितना मार्केट एक रेंज में रहेगा, थीटा डीके सेलर का फ्रेंड होता है, हमारा दुश्मन होता है ऑप्शन बायर का, तो ऑप्शन सेलर इसका खूब फायदा उठा के पैसा कमाएगा। जैसे ही मार्केट एक ट्रेंडिंग होगा, ट्रेंडिंग मार्केट, तो ज्यादातर ऑप्शन सेलर को ये ट्रेंडिंग मार्केट पसंद नहीं होता। अब इसका मतलब ये नहीं कि ये लोग ट्रेंडिंग मार्केट में ट्रेड नहीं करेंगे, करते हैं, ऐसी भी स्ट्रेटेजीज होती है, बट उनको कैसे मार्केट ज्यादातर पसंद है, ऐसे कि जो ट्रेंडिंग ना हो तो वो ज्यादा पैसे कमाए। समझ आ रहे हो? अच्छा, उससे उल्टा अगर आप ऑप्शन बायर हो तो आपको तो हमेशा मूवमेंट चाहिए ना। देखो आज का मार्केट देखो, उसमें आप कैसा पैसा कमाओगे। जहां पे एक रेंज बाउंड मार्केट है, कंसोलिडेशन हो रहा है, वो हमारे लिए सही नहीं है। हाँ, पर वही चीज ऑप्शन सेलर के लिए तो बहुत अच्छी है, हेजिंग के लिए तो बहुत अच्छी है, पैसा उसमें से बन जाएगा, राइट। दोनों एकदम अपोजिट है। ओके, अब हमेशा अब इन चीजों को कैसे आइडेंटिफाई करें, क्या हमारी सोच होनी चाहिए, अलग-अलग एग्जांपल देता हूं और there is no any shortcut. अगर आप बोलोगे कि सर आपने वीडियो में बोला तो बहुत कुछ, बट, uh, मैं एग्जीक्यूट कैसे करूं, so there is no any shortcut, right. अगर आप शॉर्टकट मेंटालिटी से देख रहे हो तो ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं है। इट्स ऑल अबाउट कि आपका माइंडसेट, ये स्ट्रेटेजी माइंड गेम्स है ये सब, इसका कोई शॉर्टकट नहीं होता कि मैं आपको एक इक्वेशन दे दूं, आपको समझना पड़ता है, चार्ट पे से देखना पड़ता है। एक सिंपल से एक चीज मैं आपको बताता हूँ, मैं 4 आवर्स के चार्ट में चला जाता हूँ, बैंक निफ्टी के 4 आवर्स में चार्ट में, ठीक है।
और हम एक डेली चार्ट भी देख लेते हैं। डेली चार्ट बैंक निफ्टी में क्या बोल रहा है कि यहाँ से उसने अपसाइड, देखो ये कंटिन्यूअसली ट्रेंडेड मार्केट है, डेली बेसिस पे ट्रेंडिंग मार्केट है, ये बायर के लिए बेस्ट है। अब इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे सेलर सब डूबे होंगे, वो भी तरीके होते हैं ऐसा भी मार्केट को एडजस्ट करने के लिए, बट ये मार्केट आइडियल नहीं है उनके लिए। अच्छा, ये जो पूरा एक रेंज देख रहे हो आप काफी सारे दिनों का, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दो, काफी सारे पंद्रह बीस दिनों, ऑलमोस्ट एक महीने का ये, ये रेंज है, ये बेस्ट होती है। यहाँ पे बायर्स के लिए पैसा बनाना बहुत डिफिकल्ट होता है। यहाँ पे मंथली हेजिंग, वीकली हेजिंग करके ये लोग पैसा कमा लेते हैं, राइट। बट एक चीज हमें देखनी है, अगर मैं वन आवर के मार्केट में चले जाऊं, देखो वन आवर में मैं चला गया, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। तो आप देखोगे कि काफी दिनों से एक रेंज बनी हुई, ठीक है। अब ये पांच तारीख, ये छह तारीख, ये सात तारीख, ये आठ तारीख, चार दिन, चार दिन से मार्केट एक रेंज में है। अब मैं आपको बताऊं प्रॉब्लम क्या होता है यहाँ पे, ये जो चार दिन है ना वो एक्चुअली बायर्स के दिन नहीं होते। अब इसका मतलब अगेन, इसका मतलब ये नहीं कि बायर पैसा नहीं बना रहा होगा, बना रहा होगा पर एक लिमिट होगी, ट्रेंडिंग इतना बड़ा वो उसको नहीं मिलने वाला है, राइट। सो जैसे ही रेंज एक ब्रेक होती है ना, तो सेलर्स पैनिक करने लगते हैं, या तो वो पोजीशन अपनी क्लोज करेंगे या तो एडजस्टमेंट करना शुरू कर देंगे, क्योंकि एक रेंज से ये बाहर गया हुआ है। सो हमें ऐसी रेंज का ध्यान रखना होता है। अब देखो जैसे कि आज का मार्केट है, मैं इसको थोड़ा जूम करता हूं, आज का मार्केट एग्जैक्टली इस रेंज के ऊपर है, ठीक है, ब्रेक कर दी, चार दिन बाद ये रेंज ब्रेक कर दी, ठीक है। अब जैसे ही अभी आज का हाई ये तोड़ेगा, देखो ये जब हाई तोड़ेगा ना 47,600 का, अगर आज तोड़ पाए कल तोड़ पाए तो देखना एक बहुत अच्छी मूव आएगी, और जब सेलर को ये मूव पसंद नहीं होगी, उनका कैलकुलेशन बिगड़ जाएगा, राइट। अब ये चीजें मैं एज ए बायर कैसे फायदा उठा सकता हूँ, बहुत बढ़िया चीज मैं आपको बुलाता हूँ। जहां पे ये रेंज सर्वाइव कर दी है, जहां पे ये हाई तोड़ता है, तो वहां पे क्वालिटेटिव बायर ज्यादा आते हैं, मोमेंटम अच्छा मिलता है हमें एज ए बायर, और एक अच्छी मूव की एक्सपेक्टेशन ज्यादा होती है कंपेयर टू ये बॉक्स के अंदर जो भी होगा ना, उसमें ना तो उतना मोमेंटम आएगा, ना तो इतनी अच्छी मूवमेंट आएगी, ना तो इतना अच्छा अपने को trading करने का मजा आएगा, ये नहीं होता है। अच्छा, इसके नीचे अगर हम थोड़ा चले जाए तो देखो यहाँ पे जो जैसे ही ये रेंज ब्रेक हुई, एक कंसोलिडेशन चल रहा था, राइट, एक गैप अप हुआ, ये इतना बड़ा गैप अप हुआ ना एक दिन, गैप अप हुआ मतलब क्या हुआ, एक रेंज को तोड़ दिया। उसके बाद देखो ये मार्केट टिका तो कितनी बड़ी रेंज आ गई, समझ आ रहा है आपको। गैप अप के बाद एक तो पहले गैप अप आया तो सब कैलकुलेशन बिगाड़ दिया, फिर तो जब भी जब भी ये एक रेंज तोड़ेगा ना, सो यू विल अंडरस्टैंड. अभी इस चीज को है ना, मैं क्या करता हूं पता है, देखो यहाँ पे ये दिख रहा है, ये एक रेंज थी, ये देखो ये एक रेंज बन गया था, ठीक है, एक दो तीन चार पांच छह सात दिन, उसके बाद जो टूटा, ये रेंज टूटी तो कैसी मूवमेंट आ गई देखो, समझे आप देखना। तो यहाँ पे आप पुट डालने जाओ या तो एज ए सेलर कोई स्ट्रेटेजी डालने जाओ, आपको परेशानी होगी। ये जो यहाँ पे जो सिचुएशन है, ठीक है, ऐसा नहीं कि ये सिचुएशन बायर के लिए बहुत खराब है। हाँ, एक एक दो दो दिन जैसे यहाँ पे पुट साइड अच्छी मूवमेंट मिली, यहाँ पे कॉल साइड अच्छी मूवमेंट मिलेगी मिलेगी, बट इसके जैसी मूवमेंट नहीं मिलेगी आपको, जो यहाँ पे हुआ है वो नहीं मिलेगा आपको। सो ऐसी चीजों को जानना पहचानना बहुत जरूरी है हमारे लिए। अब जैसे मैं फोर आवर के चार्ट में चला जाता हूँ, आप एक चीज देखना, मैं फोर आवर का चार्ट मेरे को बहुत पसंद है। फोर आवर का चार्ट में अगर आप देखोगे तो कई बार ये सब आपको रेंज दिखेगी। देखो जैसे ही वो रेंज टूटती है तो सबसे पहले प्राइस एक्शन के पॉइंट से तो इंपॉर्टेंट होता ही है, होता ही है, बट रेंज टूटने के बाद वो आपको एक कंटिन्यूअसली एक अच्छा मोमेंटम डाउन साइड दे देता है अगले दो तीन दिन भी, ऐसा भी होता है, राइट। क्योंकि यहाँ पे काफी टाइम की एक रेंज थी वो टूटी है, अब सेलर का इतना मार्केट में काम नहीं रहा जितना हमारा काम होगा। सो ऐसी चीजें हमें ढूंढता रहना है। अगर यही चीज को अगर मैं थर्टी मिनट के चार्ट में भी डाल दूं ना, so you will enjoy it beautifully. देखो थर्टी मिनट के चार्ट में आपको और अच्छा दिखेगा कि यार क्या हो रहा है मार्केट में, मार्केट धीरे चल रहा है, फास्ट चल रहा है। देखा एक एक चीज आपको अच्छी तरह से देखने को मिलेगी कि मार्केट कहाँ पे रुक रहा है, क्यों रुक रहा है, कैसे रुक रहा है, किसका मार्केट है, ये बायर का है, सेलर का है। जब भी जब देखो ये तीन तीन दिन कंसोलिडेट होता है मार्केट, उसके बाद सीधी एक बड़ी रेंज मिल जाती है, ठीक है, दो दो तीन तीन दिन तक। तो ऐसी दो दो तीन तीन दिन की जबकि रेंज मिल जाती है ना, उसको दिमाग में रखो कि क्या हो रहा है मार्केट में। जैसे ही वो रेंज ब्रेक होगी जो भी साइड, उसके दूसरे दिन पंद्रह मिनट का कैंडल कहाँ पे ब्रेक होता है, आपको उसी डायरेक्शन में अगर आप ट्रेड करोगे ना, देखो एक आप चीज सम, समझो यहाँ पे क्या हो रहा है, ठीक है, इतना तो समझ में आ रहा है कि यहाँ पे दो दो तीन तीन दिन से कंसोलिडेशन चल रहा था। ये जो लास्ट कैंडल है यहाँ पे, इसको रेंज ब्रेक कर दी। अब दूसरे दिन मेरा ट्रेडिंग का एक अंडरस्टैंडिंग क्या रहेगा कि यहाँ पे तो बैंड बज चुकी है, जो भी लोग एडजस्टमेंट कर रहे होंगे, एक रेंज टूट गई। इस दिन मार्केट ओपन होता है और जैसे ही पंद्रह मिनट का लो ब्रेक होता है, वन आवर का लो ब्रेक होता है, बहुत बड़ी चार सौ पांच सौ पॉइंट की मूवमेंट आपको आसानी से मिल जाएगी। डायरेक्शन भी पता चल जाता है, मूवमेंट भी आ जाती है और मूवमेंट फास्ट आती है, पैसा बन जाता है उसमें। सो, ये अंडरस्टैंड करो कि भाई सेलर्स कहाँ पे फंसेंगे, सेलर्स क्या कर सकते हैं यहाँ पे।
वीकली मैं उतना फोकस नहीं करूंगा क्योंकि वीकली वो फिर आप पोजीशन ट्रेडिंग ऑप्शन में बाइंग में करते हो तभी फायदा रहेगा। बट डेली अगर आप चेक करो, फोर आवर का चार्ट अगर चेक करो, वन आवर का अगर आप चार्ट चेक करो, आपको काफी सारे ट्रैप्स पता चल जाएंगे जहां पे सेलर फंसने वाले हैं। मैं अगर रिसेंटली इस चीज को देखता फोर आवर चार्ट में तो मुझे पता है यार एक अच्छा सा ट्रेंड तो चल रहा है। अब ये जो बहुत बड़ा गैप अप हुआ ना, ये गैप अप ने काफी सारे सेलर्स को एग्जिट करवाया होगा, प्रॉफिट बुकिंग करवाया होगा, एडजस्टमेंट पे एडजस्टमेंट करवाए होंगे, इसीलिए मार्केट इतना बढ़ा था। मार्केट को बढ़ना था वो तो बढ़ा ही, बट अभी किसी के हाथ में रुक नहीं रहा था। क्यों? क्योंकि इतने दिनों बाद इतनी बड़ी रेंज टूटी है, अब ये नहीं रुकने वाला है। समझ आ रहा है? तो उस दिन में पंद्रह दिन की पंद्रह मिनट की कैंडल और वन आवर की कैंडल क्या करती है वो अगर आप देख के आओ ना तो सो you will know कि वो ब्रेक नहीं कर रहा है, वो आगे के आगे ही जा रहा है। आपको काफी सारे ऐसे इंस्टेंसेस मिल जाएंगे कि जो आपको एनालिसिस करने में या तो डिसीजन लेने में आपको बहुत फायदा करवाएंगे। अगेन फोर आवर के चार्ट में आ जाते हैं। आप इसमें जितना एनालिसिस करो उतना कम है कि मार्केट में क्या हो रहा है। सबसे बढ़िया चीज होती है डेली चीज को ऑब्जर्व करो, वन आवर को ऑब्जर्व करो, फोर आवर को ऑब्जर्व करो, रेंज निकालो, इवन थर्टी मिनट और पता ना चले तो थर्टी मिनट का चार्ट यूज करके उसमें से रेंज ढूंढो। जब जब वो रेंज ब्रेक होती है कौन से डायरेक्शन में, उसके बाद पंद्रह मिनट की कैंडल क्या करते हैं, उसके बाद वन आवर की कैंडल क्या करती है, ये सब आप देखो ना, you will literally no कि सेलर पैनिक हो रहे हैं, एडजस्टमेंट कर रहे हैं, प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। वो सब आइडियल सिचुएशन होती है हमारे लिए ट्रेड, ट्रेड लेने में। वो बहुत मजा आता है ऐसी सिचुएशंस को देखने के लिए, समझने के लिए, परखने के लिए और ट्रेड लेने के लिए। ठीक है, एक और मैं आपको चीज बताता हूँ, बहुत सिंपल चीज है, आपको एक और चीज बता देता हूँ आपको। देखो पंद्रह मिनट का हम चार्ट ऑब्जर्व कर रहे हैं, ठीक है। हम जब डेली जब मार्केट ओपन होता है या तो प्रीवियस डे का पता चलता है, ठीक है, कई बार ऐसे सब सिग्नल ढूंढो कि मार्केट कहाँ पे रुकेगा नहीं। ये देखो, ये जो है ना पंद्रह मिनट की दो कैंडल, पंद्रह मिनट की दो कैंडल का जो लो है वो सेम है, मतलब मार्केट इसको डिफेंड कर रहा है, वो वहां से मूवमेंट लेगा ही लेगा। कई बार पंद्रह मिनट की दो कैंडल का हाई सेम होगा, मतलब वहां से वो नीचे जाने की ट्राई करेगा ही करेगा। एडिशनली ये सब सिग्नल आप ढूंढते रहोगे ना, अपार्ट फ्रॉम कि बायर और सेलर के बीच में क्या हो रहा है, you will be amaze कि आपको काफी सारे ऐसे इंडिकेशंस मिल जाएंगे। देखो ये जो बड़ी मूवमेंट आई ना, इसको आप फोर आवर्स के चार्ट में पहले देख के आओ कि यहाँ पे क्या हो रहा है। ये कौन, ये कौन सी डेट है, मैं आपको अभी फोर आवर्स के चार्ट में भी दिखाता हूँ, ट्वेंटी नाइन नवंबर है। बट देखो यहाँ पे दो कैंडल का लो ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है। अब मैं इसको फोर आवर के चार्ट में यहाँ पे करके आता हूँ, ठीक है। अब मैं उसमें से कहीं ना कहीं ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर को ढूंढूंगा, ठीक है, ये रही 29 नवंबर। तो यहाँ पे अगर मैं 4 आवर के चार्ट में देख रहा हूँ, ये मेरा रहा 29 नवंबर। यहाँ पे देखो काफी दिनों से एक ये मार्केट ने हाई बनाया था। ये हाई कौन सा था? जो गैप, गैप डाउन के बाद हुआ था, ये हाई, ये पता चल रहा है, ये वाला हाई। ये हाई मार्केट ने 1 2 3 4 5 6 7 दिन क्रॉस नहीं किया ये हाई। आप जूम कर लेना अगर वीडियो में ना दिखे तो। ये हाई लास्ट हाई था, 1 2 3 4 5 6, सातवें दिन क्रॉस किया। 6 दिन तक ये हाई क्रॉस नहीं किया, सातवें दिन किया। सातवें दिन कब किया उसने? 28 नवंबर को। और उसके बाद ये बहुत बड़ी मूवमेंट आ गई। ठीक है, अब मैं क्या करता हूं पता है, इसको ले जाता हूं फिर से 15 मिनट, 15 मिनट में जाके अपने आ जाते हैं वो वाली मूवमेंट। देखो 28 तारीख को इसने छोटा सा एक यहाँ पे अपने को दिखा, फिर से डाउन गया, फिर से अप गया, यहाँ पे कुछ नहीं हुआ। अब है ना, मुझे इतना तो पता होगा कि 6 दिन से मैं एक चीज को ट्रैक कर रहा हूं कि वो हाई क्रॉस नहीं कर पा रहा है, 6 दिन से मार्केट एक रेंज में फंसा पड़ा है, राइट। और लास्ट अटेम्प्ट कल किया था, तो मतलब कल किया तो था पर बेचारा कुछ कर नहीं पाया, थोड़ा सा ऊपर जाके नीचे आया, फिर से ऊपर गया। तो यहाँ पे एक इंडिकेशन के बाहर इसको क्रॉस करना चाहते थे, थोड़ा क्रॉस भी किया पर ज्यादा नहीं कर पाए। 6 दिन की रेंज सातवें दिन तोड़ने की कोशिश की, कर नहीं पाए। अब जैसे दू-, दूसरे दिन मार्केट खुलता है, गैप अप होता है, गैप अप के बाद 15 मिनट की दो कैंडल का लो ऑलमोस्ट सेम है, लो ऑलमोस्ट सेम है, और बाद में 15 मिनट का हाई क्रॉस होता है। समझ आ रहे हैं ना गेम क्या खेल रही है। 6 दिन तक मार्केट हाई क्रॉस नहीं कर पाया था, सातवें दिन पे ट्राई किया था तो भी फेल रहा था, पर वहां पे एक ट्राई दिख रही थी, थोड़ा क्रॉस कर लिया था। आठवें दिन को गैप अप हो जाता है, 15 मिनट का लो दोनों का ऑलमोस्ट सेम है और 15 मिनट का हाई तोड़ता है। अब यहाँ पे बड़ी मूवमेंट क्यों आएगी पता है? एक तो ये 6 दिन की रेंज तोड़ रहा है, दूसरी यहाँ पे काफी सारे सेलर एडजस्टमेंट करेंगे, उसके लिए उनको काफी सारे कॉन्ट्रैक्ट सेल करने पड़ेंगे, काफी सारा पैनिक होगा यहाँ पे सेलर का। तो ये दिन पे बड़ी मूवमेंट आनी है। अब इसका मतलब नहीं है कि आएगी ही आएगी, पर चांसेस इसके बहुत ज्यादा है। समझ रहे हो आपको? So you have to understand कि कौन सी रेंज में अभी सेलर बैठे होंगे, उनके लिए पैनिक पॉइंट क्या है, मार्केट उस रेंज के बाद कैसे खुलता है, पहली 2-3 कैंडल कैसे सरवाइव कर दी है मार्केट की। बहुत इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है जो कोई डिस्कस नहीं करता ये सब चीजें, और इसका कोई शॉर्टकट भी नहीं है। देखो, मैं I can not give you any equation. शायद काफी लोग कमेंट भी करेंगे यार ये तो बहुत ही बोरिंग है, इसमें तो कुछ अपने को मिला नहीं सीखने के लिए, बट वो उन लोगों के लिए नहीं है जिनका दिमाग चले, जो कुछ जांचना परखना चाहते हैं मार्केट में, मैंने उनके लिए वीडियो बनाया, राइट।
सो, कोई भी अगर queries option buying selling hedging के लिए कोई डाउट हो अपने मन में, so get in touch with me via WhatsApp, I will guide you as much as possible. मिलते रहेंगे अच्छे अच्छे वीडियो में। पार्ट नंबर 12 में मैं जल्दी मिलूंगा और इंटरेस्टिंग चीजों के साथ। तब तक के लिए wish you lots of love and happiness.
दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी में ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हो, अगर आपका एम ये है कि आपको ऑप्शन में जीतना है, एक अच्छी इनकम या तो वेल्थ बिल्ड करनी है, बट मार्केट में आप TIPS से परेशान हो चुके हो, TIPS से थक गए हो, लोगों के लाखों करोड़ों के प्रॉफिट स्क्रीनशॉट का आपको कोई फायदा नहीं हो रहा है, आपको एक जेन्युइन और ऑनेस्ट गाइडेंस चाहिए जहां पे आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में काबिल बन के बाहर निकलो, तो हमने एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया है। हमने एक यूनिक Telegram चैनल स्टार्ट की है जिसका नाम है निफ्टी बैंक निफ्टी वीआईपी ट्रेडर्स, जिसकी फी बहुत ही रीजनेबल है कि कोई भी एक छोटा सा भी ट्रेडर ज्वाइन हो सकता है। यहाँ पे हम कोई भी TIPS प्रोवाइड नहीं करते, कोई भी प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट प्रोवाइड नहीं करते, बट हमारा फोकस होता है प्राइस एक्शन पे, मार्केट के डायरेक्शन में और उसके सेंटिमेंट पे। और मेन एम ये है ये चैनल का कि जितने भी ट्रेडर्स इसमें ज्वाइन हो रहे हैं, अगर वो 3, 6, 12 महीने में अगर वो कैपेबल बन जाते हैं तो ये चैनल का एम अचीव हो जाएगा। तो अगर आप भी ऐसे ट्रेडर हैं जिनको TIPS या तो शॉर्टकट नहीं चाहिए बट आपको कैपेबल बनना है, तो आपको इस Telegram चैनल की लिंक यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। आप इसको बहुत आसान तरीके से ज्वाइन कर सकते हो।